दिली दे मुख मंत्री अर्विंद केश जिवालने शुकरवार नू बॉलिवर्ड अधाकार सोनू सुक्त नल प्रेस कॉंफेंस की ती इस मुख्य केश जिवालने के हां की पूरे देश लई सोनू सूद प्रेड नसरो था जो दो वी कोई मुसीबत वे चुंद है इना नल संपर्क करता है अति सोनू उसी हर तरह नल मदद करते हां जो सरकार नहीं कर पार रही ओ एह कार रही हां किस जिवालने केश कंगा नहीं कि यह हैं बहुत खुशी दिगालए कि देश WOW ओंने केश तरह में लेंट्र सूद ब्रेंड अमबेस्टर बढन लली त्यार हो गिह हां वननि ग्यार है है कि देश ता मेंटॉर मोने महीं नौनब मेचन बिच लो उँछा वयका केज़वालने दस है कि मेंटोर प्रोग्रम दे अधीन ब्रुक्चन दे करियर चिक किस तरह अग्यवत न इस बारे दस है जावेगा असी लोगों नो उपील कर दे हां कि अग्याओ अथे बच्चे दे मेंटोर पन उने कि हां कि कई बार बच्चे परिशान होंदी हां अथे पूरे देश के लिए आज सोनो सूद एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन बन चुके हैं देश भर में जब भी जहां भी कोई मुसीबत में होता है तो एक सोनो सूद जी को मैसेज या ट्विटर या कोई फोन कॉल या मुझे पता चला है हजारों लोग इनके घर पे रोज प पास जिस भी तरह की मदद चाहे वो मेडिकल मदद हो चाहे वो खाने की मदद हो चाहे वो किसी भी चीज की मदद हो किसम किसम की मदद लेने के लिए पहुंचता है उसको मदद मिलती है तो अपने आप में एक अजूबा है अपने आप में एक करिश्मा है कि जो इतनी सारी सरकारें नहीं कर पारी वो आज सोनुसूद जी कर रहे हैं तो अभी इनके साथ काफी लंबी बाचित हुई हमने समझा इनके सारे जो काम इनके उसके उपर काफी लंबी बाचित हुई जो जो काम ये कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं इतना बड़ा नेटवर्क इन्होंने कैसे बना एक जो अच्छा डवलप्मेंट है कि जो हमारा दिल्ली में हम देश के मेंटॉर्ज नाम से कारेकरम अभी पाइलिट बेसिस पे चल रहा था अब कुछ दिनों के बाद इसको लाउंच किया जाएगा मैं बहुत ब्रीफली इसको बता देता हूं कि जैसे जो खासकर सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं वो बच्चे बहुत गरीब बैगराउंड से आते हैं उन बच्चों के परिवारों में उनको सही दिशा और गाइडन्स देने वाले लोग कम होते हैं मान लीजिए कोई बच्चा फैशन डेजाइनर बनना चाहता है कोई बच्चा सिंगर बनना चाहता है कोई बच्चा कोई पर्टिकलर केरियर उसे पता नहीं होता है मैं कहां जाओं किसके पास जाओं कैसे जाओं उसके परिवार के लोग भी उसको नहीं बता पाते हैं ऐसे में हम लोग अपील कर रहे हैं देश के लोगों से जो पढ़े लिखे लोग हैं कि आप आईए सामने आईए और सरकारी स्कूल के एक, दो, तीन जितने भी आप बच्चे ले सकते हैं आप उतने बच्चों को के मेंटॉर बनिये तो उनसे आप लगातार फोन पे बातचीत करते रहे हैं, उनको फोन पे आप गाइड करते रहे हैं, बच्चे आपको फोन करकर के पूछते रहेंगे और कई बच्चे स्ट्रेस में होते हैं, हमने देखा है कि इस वाले एज ग्रूप के अंदर सुइसाइड भी बढ़ते जा रहे हैं, स्ट्रेस में होते हैं, इमोशन करके वाइजीन इसुए शब्रादर बने के लिए तयार Mona काकते का घृट बहुत 214 इसुा हुआ शुक्रिया आथक dłrh survey के वाई comment टोर बनेंगे और उपड़ी सेक्वाइनी की सरा fala के नियुंत अपड़ा हैंजित K answer Thank you so much Arvind sir, Manik sir, Raghur bhai for giving me this opportunity कि आज मैं इस प्लैटफर्म के हूँ, विजनरीज के साथ मैं सर को विजनरीज के बोलता हूं कि जब एजुकेशन का नाम आता है तो देश में दिली का नाम हमने हमेशा देखा है कि अगर एजुकेशन हो तो देली जैसी हो and I think it's very important कि हमारे देश में अगर ग्रोथ तभी हो सकती है जब एजुकेशन का स्तर बढ़ेगा और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि डेली में किस लेवल का चेंज़ आया है and all thanks to sir for that जब lockdown शुरू हुआ you know लाखों migrants के साथ, लोगों के साथ जुड़े, उनकी medical की problem देखी तो एक education एक बहुत बड़ा मुद्दा था पहले lockdown में करीबन 2000-2200 बच्चों को हमने बढ़ाया और अभी करीबन 20,000 बच्चों को you know as su charity foundation हम लोग पढ़ा रहे हैं लेकिन जैसा अरविंज सर ने कहा कि एक बहुत बड़ा question mark होता है कि उनको पता नहीं कि क्या करना है, मैं क्या करूँ, कई बार हमारे जो अच्छी families के माबाब होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, बता दें कि वह आपको engineer बनना है, doctor बनना है, MBA कीजे, कोई भी कीजे, लेकि एक रास्ता तो दे दिया आपने, एक platform दे दिया, अचा स्कूल दिया, अचा सर दिया, लेकिन उन्हें बताने वाला नहीं कि आप करें गया, दिशा कौन सी पपड़े, तो उस समें हमें वो लोग जाहिए, जो एक बहुत experience साथ में लेकर आते हैं, जो आपके mentor बनते हैं, ज आज दिली सरकार ने एक वो मौका दिया है आपको अच्छा काम करने का, हम हमेशा बोलते कि, और मैं करना चाहता हूँ, पहले मैं कुछ बन जाओ, मैं उस लाइक बन जाओ, फिर मैं कुछ करूँगा, मैं इस्टैबलिश कर लूँ, मैं अपना बिजनस इस्टैबलिश करू इस्टैबलिश कर रहा है, वो एक बच्चे का, दो बच्चों का, दस बच्चों का मेंटॉर बन सकता है, उसे बता सकता है कि आप लाइफ में क्या करें, क्या ना करें, मरीश सर अभी मुसे शेर कर रहे थे जो मैं बहुत अच्छे ढंग से रिलेट कर बारा था, कि हमें पत जादा प्लैटफॉर्म से, इतने जादा एविनी से और इतनी जादा रास्ते खुल गए हैं, जहां पर लोगों को पता नहीं है, पर लोग जो इन रास्तों से औरडी गुजर चुके हैं, या कुछ सफर तै कर चुके हैं, उन लोगों को मेंटॉर बनने का बहुत बड़ा म मिला क्योंकि हमने बोला कि चोलो हम बच्चों का भविश्य बड़ने की कोशिश करते हैं, उनको करने की पढ़ाने की कोशिश करते हैं, और आज हम हजारों बच्चों को बढ़ाए भी, जो भी लिसनर्स हैं, या हमें सुन पा रहे हैं, आज आपको एक अच्छा काम करने का मौका दिया जा रहा है, देश का मेंटॉर बनने का मौका मिला जा रहा है, हम लोगों हमेशे शिकायत करते हैं, कि भीया यार हमारे लिए फ़लाना आद भी कुश नहीं करता, हमारा ये ह प्लैटफर्कार नहीं प्लैटफर्म खोल के देश के मेंटॉर्स का प्लैटफर्म नहीं बनाया है, बल्कि आपके लिए एक प्लैटफर्म बनाया है, देश के लिए कुछ करने का, so be a part of it, चुनिये उन बच्चों को, आज हर एक बच्चा गर आप एक भी बच्चे को बच्चा दे पाते हैं और उसे बना पाते हैं, so I think उससे बड़ी देश, भक्ती वाली कोई फिलीं नहीं होगी और उससे बड़ा देश को योगदा नहीं होगा अगर आप वो कर आए, so I think it's a great opportunity, and I feel blessed कि आज, under the leadership of Arvind Sir, Manish Sir and Raghav Bhai, that they have given me an opportunity कि मैं और हजारों नहीं लाख लोगों तक लाखों, लोगों तक लाखों, स्टुदें तक पहुंच पाँ और उनके mentor बनने की कोशिश कर पाए, so I think together we can and we will. बोलते हैं कि जो मुश्किल में साथ में खड़ा वही सबसे बड़ा, so I think वो समय आ गया है कि हमें सब के साथ में खड़े होना है और करके बता है Please subscribe our channel and press the bell icon तक कोई भी नवी अपडेट तुसे बिलकोल भी मेस्ट ना करों